हेलो नमस्ते असलावलेकूम सास्रीयकाल यौली मदद क्या हाले गाइस आए होपी काइस आ डूइंग फिल तो वक्त हो गया है एपिसोड एट के पार्ट टू का इसके पहले पर ने एपिसोड एट का पार्ट वन देखा था जिसमें मुस्लिम मिन अकिल की सहादत हुई थी त पर के गैरत तो मर्दानगी को भी बेच दिया वाय हो मिजच खबीले पर के उनका नाम ढूब गया कहां है पक्ड़ो इसे कहां है वो गैरतमन मुस्लमान जो पने खून की गैरत का दिवा करें शर्मानी चाहिए तुमें कूपियो डूम मरो तुम लोग खुदा तुम लोगों को खत्म कर दे के फर्तन रसूल को एक बदकारा के बच्चे के आतों बेच तुम लोग तो इस बात के हगदार हो कि खुदा पौम नूह और पौम समूद का जाब तुम पर नासिल करें सियाँ चेहरे वाले दोजखियों गुजएन को तुम लोगों ने कूपे बुलाया ताके उनके खून का सौदा कर सको आप लोग जानते हैं इबने मरजाना कौन है इबने मरजाना वही पलीद शक्स है जिसने बसरा में एक महला बनवाया और इसमें फत्र और असान की असीर शुदा औरतों से जबरदस्ती पाज़ भी करवाई इबने मरजाना वो सफाख है जिसने औरतों के पेट के बच्चो पर भी वह्म नहीं किया, खामोश, खाफिर हर भी, अपने गदा नीचे चुगाओ, इतना सखी नहीं हूँ कि तुम्हारा अपने गतल में भी साथ तू, ओ, किया तुम भी वही सोच रहे हो, जो मैं सोच रहा हूँ, अमीर किस बारे में सोच रहे हैं, मुक्तार की मौत, जसारत ना हो तो और्स करूँ, कि जितना कम खून बहेगा, हकूमत की बगा उतनी ही बढ़ जाएगी, खुदा गवा है कि मैं भी मुक्तार के जिन्दा रहने से बहुत नाखुश हूँ, मगर उसे मारने को फिलहाल खिलाफ मसलिह समझता हूँ, मुक्तार और हानी जैसों में जमीन आस्मान का फर्क है, उसने और उसके साथियों ने सफ दिनों से मुकाबले के मश्के कर रखी हैं, मैं तो यही मश्वरा दूँगा, कि उसे मारने में चलती मत कीजिए, अए अबन साद, मुक्तार को या तो हमारे साथ होना है, या नहीं होना है, कोई तीसी राह तो मौजूद नहीं है ना? बादशी इससे मामला हल किया जा सकता है, उसे तसलीम होने पर मजबूर कर दें, अगर ना माने तो? तसलीम ना हो, तो उसे मार दें, मौत एक बार की है और जिन्दगी भी, अगर मुक्तार के मरने से कोई वाकिया रूनुमा होना है, तो बहतर है अभी रूनुमा हो जाए, कोई शक नहीं कि अमीर के समझदारी हर खास वाम के जबान पर है, पिछले हंगामे में अमीर के जगावत ने मुझे हैरान कर दिया था, मुझे यकीन हैं अमीर के आप, मुक्तार से निमटने के तमाम हर बूसे वाकिफ हैं, यकीन आप ने कुफा की हकूमत के लिए कोई ना कोई फिकर कर रखी होगी, आए तुफ है कोफियों की खबरबाद, खुदा लानत करेगी इन कच्चे कानवाली लोगों पर, खुद खुदा भी मैदान में उतर आए, खुदा मुहमद गवा है, ये बेजहरत लोग जुरूर ख्यानत करेंगे, बतीजे इस जमात को जब तक टुकड़े टुकड़े ना कर दो, इनके शर को खत्म नहीं किया जा सकता, गीदर को कभी इनसान नहीं बनाया जा सकता, अब इसाओ, खुदा मुस्लिम ने हमारी गहरत को मज़ीद लका रहा है, इनतकाम की प्यास में हम जल रहे हैं, हमारा साथ दो के तुम्हारी रकाब में कूफे को आशिया का कॉब्रस्तान बना दें, किस बांसे मूँ फैरे हुए बैठे हुए हो अबु इसाओ, तुम्हें याद है ना, जब हम कूफियों की बेवफाई के बारे में जदल कर रहे थे, तो तुमने मुझे से चाहा कि दिल से बैठ करूं, और कूफियों से किसी किसम की उम्मीद वाबस्ता ना करूं, कूफियों ने हमारे साथ ख्यानत की, ये कोई नई बत तो नहीं है, अपने दिल की खबर लो के अच्च की तरफ परवास के शौक में बालू पर मार रहा है, उठो ताके हम खून के दरिया में नहाएं, वकॉल तुम्हारे हम वही जमलो सिफैनो नहरवान के शेर हैं, तुम ने मेरे मुर्दा दिल की आग को दुबारा भरता दिया है, तुम बैठ जाओगे तो ये आग दुबारा थम जाएगी, उठो मुखतार, जनाब मुस्लिम के दाग ने हमें मजीद जर्ड़ी बना दिया है, उठो मुखतार, अपने बाप अबु उबैठ की तरह एक नारा लगाओ, ताके कूफे के तमाम गीदर नुबा लोगों के दिल बैठ जाए, मेरी जान की गसम है, हमारी हिकमत को राएगा मत चाने दो, एए वो जिसकी गहरत पर मैं सथके जाओं। अमन के अलम उठाओ, हंगा माराई करने वालों में से जो भी तॉबा करे, और तम्हारे परचमत लिया आजाओ, उसे आमान देना, और हाँ, अपने कुछ कारामत लोगों की फौज लेकर, मुखतार के मुकाबले पर जाओ, और उन पर रह बंद कर दो, कोशिश करना के मुकतार और उसके साथें को सरे तसलीम खंप करने पर मजबूर कर दो, अगर वो आमान चाहें, तो उने आमान दे देना, जसारत कर रहा हूँ, अमीद, मुझे तु मुकतार को आमान देने से माफ रखी, मैं ललना बेहतर समझता हूँ, क्यों? अजीब है, ठीके वादा करो और अमल करो, मुस्लिम से भी वादा तिया गया था, मगर आपने उसकी लाज़ना रखी, मैंने मुस्लिम से आमान देने का वादा नहीं किया था, अबने अशरस न अपनी तरफ से वादा कर लिया था, मैंने नहीं, और फिर क्या तुम अपने आपको अबने अश्रस से मिला रहे हो? तुम्हारी गद्र कीमत मेरी नजर में अबने अश्रस सौ गुना जादा है तुम्हारी बात मेरी बात है शक को दिल में जगा मत दो जाओ, मुक्तार तुम्हारा मुन्तजिर है अगर तसलिमना हो तोसी कातल कर्दू कर्दक कर्या अगर हो तोसी कातल कर्या हो तोसी कातल कर्दू और जया जया एंटी प्राश्साट अगर कर्दू अगर कर्दू विए भी आप जाना जाना जाता हूँ इनका अमिल दुश्मन ये सुला का पर्चम रहा है क्या तुम नहीं देख रहे हैं ये फिर से जुड़ बोलेगा अबनिस जादा नहीं है मुझे पता फिर से चाल चला है उसने कुछ अगर उनका लड़ने का रादना हो तो तुम नहीं लड़ोगे किस लिए लड़ें जब दुश्मन लड़ना नहीं चाहता तो मुझे अपनी और अपने साथियों की जान खतर में मत डालो ये लड़ें जो तुम देख रहे हो उनकी ताराद इतनी है कि मैं उसे गिनने की खुद्रत नहीं रखता था यू समझो कि जितने भी तलवार बास थे कुफे में वो इबन साथ के लशकर में शामिल हो गए गर खुदकुशी करना चाहते हो तुम लोग तो तलवार उठाओ मेरी सला चाहो तो सरे तसलीम खम कर दो और अपना और अपने साथियों का खून खरीड लो तुम्हारी तलवार गलाफ में रहे ये बेहतर है या गनीमत की तौर पर उमर साथ की कमर पर बांदी जाए यकिनन कूफा की खबरे तो सुनी होगे तुमने मुक्तसर अर्श करता हूँ कूफियों ने मुस्लिम को फिर दिखा दी मुस्लिम और हानी दोनों मारे गए मिलखजियों की एक आवाद भी ना निकली कमाम कूफी इबन ज्याद के पर्चम तले इसलाम का नारा लगा रहे हैं और हुसैन इबन अली को हकपल नहीं समझते अब सिर्फ तुम रह गए हो और ये कलील सी तादाद अब तुम्हारी मर्दी तुमने एक बार जवानी में मेरी जान बचाई थी मैं उसका बदला देना चाहता हूँ अगर हत्यार डाल दो तो शरीफाना वादा करता हूँ अमीर के हुजूर तुम्हारी बख्षिच करा दूँगा और तुम्हारे लिए अमान मांगूँगा मुझे जादत दो के इसी तन से इसका सर जुदा कर दूँ अबू इसाख ये शक्स हमारी शलाफत खरीद में यहां आया है इन लोगों की बात मानना सरासर खता है इन लोगों ने जिनाबे मुस्लिम को भी आमान दी थी इनका सुफेद जंडा सिर्फ एक चाल है अबू इसाख अगर रुखसत दे दो तो मूतोर जवाब दूँगा इस मलून को इनके पीछे कोई हुजूम नहीं ये जूटे कि ये लोगों मरे साथ के लशकर के हम रहें ये कुटा कौन है अबू इसाख इसने अपने नामों कभी लेकी कोई बात नहीं की है भाईयो जब तक दुश्मन की कमजोरी और रुकुट को ना पैचान लो तलवार पर हाथ रखना खता है मैंने इश्क और अकुट के खलाब तलवार नहीं उठाई हारने के लिए मैदान में नहीं आया हूँ मैं जीतने के फिकर करता हूँ हार की नहीं तो अपने घुसे को लगाम दीजिए अपने आपको संभालिए और मेरी बातों को गोर से सुनिए आज मामला दुश्मन के हाथ में है जहां जीत हमारी थी हमारे साथियों ने दलील इंतराशना शुरू कर दी और जंग से परहेज करके उसे मकरूख कहे बिया और इतना वक्त जाया किया कि दुश्मन को हाथ पाउं चलाने का मौका मिल गया और उसने अपने साथी काफी तादाद में बना लिये और हम पर सबकत ले गए दुश्मन हमारे तसलिम हो जाने का खाहा नहीं है बखुदा कसम बखुदा कसम मैं न मात से डर रहा हूँ और ना इस बात से कि हम तादाद में कम हैं और दुश्मन ज्यादा मेरा डर हमारे गम औगुसे के मर जाने के बारे में है वो गम औगुसा जो हमारे दिलों में छुपा हुआ है दुश्मन हमें मार दे तो उसने हमारे गम उगुसे को मारा है और हमारा गम उगुसा मारा जाए तो दुश्मन किसे डरेगा तो फिर अपने कीनों और गम उगुसे को अपने साथ अपने कबीलों में ले जाओ और उस दिन का इंतजार करो जिस दिन हमें समल का बदला दुश्मन से लेंगे और गलबे के लिए मैदान में आए ना कि शिकस्त के अबू इस हाग तुम्हा क्या डरना जाते हो तो फिर अपने फिदायों का सर कलम कर दो क्यान बेन कामिल इतने साल जो हमने खूने दिल पिया है वो मत भूलना ये फैसला हर्गस नहीं किया था हमने के गार बराबर जंग में अपनी आर्जों को अपने चाजबात किया के खुर्बान करते इतना होसला नहीं है मेरे पास मुक्तार तुम लोगों का फैसला नहीं हुआ अब तक बहुत जल्दी है बिन हुरेश मेरे हजार तरह के मजगले मुक्तार तुम्हारी तरह फारिग नहीं हूँ कि जब देखो मक्षी के छटे में उगली मारूं क्या हुआ अपनी जान का सौदा करते हो या तस्लीम करते हो तुम और मेरी जान लोगे हाँ मैं क्यूं अपने आपको बदनाम करूँ उमरे साथ जैसा एक मलकल मौत मेरे पीछे बारी लगाए खड़ा है मैं सिर्फ अपना कर्स चुकाना चाहता था सिर्फ यही मेरे साथियों की भी जान की जमाना देते हो तुम्हारे साथियों से क्या लिया न देना जगड़ा तुम्हारे साथ है जब तुम ही इन लोगों को जोश दिलाने के लिए नहीं होगे तु यह अपनी भेर बकले के पीछे चले जाएंगे तुम्हारे से कोई चाल है तुम्हारे सियाद का जिस तरह से मुझे भी नहीं के साथ चाल के जाएंगे अमान का झाल अमान को जाएंगे जाएगा नीकिया आथ से जाएगा उमर जाएगा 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 तो मुख्तार सकाफी आप हैं तुम बिलकुल बरहक थे अबने साद मुख्तार की हैवद कुछ कम नहीं है हक बजानिब थे कि उसकी आँखों से खौफ खाओ यह आँखें तलवारों और बर्चियों से भरी हुई है मैंने कसम खाई है कि जिस चीज से भी डरूँ उसे खात्म कर दूँगा कि ता हरामी यह भी है सही में खुदा की कसम बिन हुरैस की शिफात ना होती ते तुमारा खून बहा देता इसकी जान तुम्हें बख्च दिए बिन हुरैस इसे शेर नर्स से ऐसा गीदर बनाऊंगा कि अपने साई से भी बहशत करें इसे कैद कर दो एए बने साई जी अन्वीर जब तक हुसेन कूफे की राह में है मैं कूफे की जानी से मुद्में नहीं हो सकता इस से पहले के कूफा के लशकर को रे पर गल्बे के लिए तयार करें मक्के की तरफ जाओ और हुसेन और उसके साथ यह गरास्ता रोग दो हुकूमत रे उस बैद के बदले में है जो तुम हुसेन से लोगे यह जोड़ो आपकर को भी बस तालच दे रहा है आप अास्वा कोले से लुट में आपकर की लोगो ध счит आपकर सोब एक्षाह इस शाख को जानते हो? जी सरदार, मुक्तार इसा ख़वी है शाबाज याद रहे के मैंने इस मर्द दिलावर सकिफी को शरीफाना कौल दिया है कि इसकी जान की जमानत दूँ मेरी शेरग भी काट दी जाए मैं जबान से नहीं फिरूँगा अपने खिर्जा खिलाओगी से समझे कोई भी पैगाम किसी की भी जानिब से मिले जो इसकी जान को खतरे में डाल दे तो मैं तुम से फिसास लूँगा समझाई? जी सर्दौर और तुम मुफ़तार ये जान लो कि अब तक कोई भी इस काल कोट्छी से जिन्दा वाहर नहीं आया लेहागा अपना ख्याल लगा खफलत बढ़तोगे तो खुझ अपनी जान के जिम्मेदार होगे जाओ पाप का जाओ खफ़ाइएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए एगा भूण बुदाया किस्यान तुखाया पुदाया कुदाया दान thousand mark सूर और प्रो पिर भाइड हमार एंग कि शान । अन वखे फिर एंग लार लार जंजीर में जकड़े हुए शेरों के महले में खुशाम जीर मीसमे तम्मार ताइस इट यार वो जिन्दान था या नर्क था बहुत बयानक जगह था वो जहां पे कैदियों को रुखा गया है बहुत बयानक जगह वहीं पे अज़ते मुकतार को भी लेकी गए यापर मीसमे तमार भी थे पहले से बहुत बयानक जगह थी यार वो बहुत बयानक जगह पर इसके पहले भी चल चल चला था एंट दूवारा से एक और बार बार चाल चला है जो ये एक लाइक कहता है कि मैं अमान रखता हूँ लाइक तुम अपनी तलवार को मयान में रख लो हम जो है प्यार और अच्छी तरह से इस चीज को सुलजाएंगे हम जगडा नहीं करेंगे हमारी तरब से भी और तुम तुमारे तरब से भी तलवार को नीचे रख लो बटी हर बार ज जुबान देता हूं कि हम रड़ाएं नहीं करेंगे अपनी तरब से भी तो वो भी एक चाल था है दोबारा से एक और बार चाल चला गया है हज़ते मुक्तार के साथ तुमने देखा वो कहता है एपनी जियात कहता है कि मुझे मुक्तार की आखों में बर्चिया तलवार इस त थोड़ा से उपर मार देता है जिंदान में मुक्तार को भी डाल दिया जाता है इस तरह का हरामी था इपने जियात बहुत धरतनाग स्टार्टिंग हुए थी इस पार्ट की हानी के साथ हानी जो था मेरे कहल से मार दिया गया है इसमें दिखाया थो नहीं है बट मेरे कहल से मार दिया गہा है जो बिन-हुरेश कहरा था कि हानी को भी मार दिया गया है पहले मुचलिमिन अकेन को मारा गया है अब उसके बाद मुझे लग रहा है रहा रहा है हानी जो है बद्ध्याओ कर रहा है कुफhy की बहुत जादा कर रहा है बुल हदपार हो गया चाहे उमर हो चाहे बने जियाद हो में उमर को खबर ही नीए लिटरली कि उसे दिया जा रहा है उसे सिर्फ एक तरह से लाइक लालच में रखा जा रहा है कि तुम्हें जो है रे की हुकुमत मिल जाएंगे बड़ा ऐसा मुझे कह रहा है लेकिन मुझे नहीं नहीं लगता हो देगा सिर्फ लालस दे रहा है ताकि वह उमर उसके लिए काम कर सके मुझा एंदर रहे सके आप इवनी पार्ट ना अफ्व नइन एपसोड के अंदर मैं है तो यह से एट का पार्ट twıपन एपसोड भी देखेंगे जल्थ तो that's it, मिलते हैं next video में, be safe, be happy, peace out याली मदात, लब बाई क्या हुसे